Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम उम्र निकालना मतलब किसी भी व्यक्ति की आयु ज्ञात करना सीखेंगे, तो इसीलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, उम्र निकालने के लिए सबसे पहले आपको जिस तिथि तक उम्र निकालना है वो यहाँ पर लिखना होगा। तो आज की जो वर्तमान तिथि वो है अट्ठारह जीरो चार दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, इस तिथि तक किसी की भी आयु ज्ञात करना सीखेंगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए ये क्या हो गया, ये हो गया दिन, और यहाँ हो गया माह, और यहाँ पर होता है वर्ष। हमें इसी फॉर्मेट में किसी की भी आयु ज्ञात करना है। ठीक है, तो इसकी तीन कंडीशन हो सकती हैं, तीनों को समझते हैं। सबसे पहली कंडीशन देखते हैं, यदि वर्तमान तिथि से माह और दिन दोनों छोटे हों तो। देखते हैं, यहाँ किसी की जन्म तारीख यदि पंद्रह जीरो दो उन्नीस सौ पंचानवे हो, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमें इसकी आयु ज्ञात करना है। यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहले लिखते हैं दिन, माह और वर्ष। ठीक है, अब उसके नीचे जो वर्तमान तिथि है लिखते हैं, क्या है आज अट्ठारह जीरो चार दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, जो वर्तमान तिथि तक निकालना है उसको लिखना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर उसके नीचे उसकी जन्म तारीख लिखना है, पंद्रह जीरो दो उन्नीस सौ पंचानवे। ठीक है, अब देखिए इसको घटा देना है, यहाँ पर घटाते हैं। सबसे पहले दिन को घटाना है। ठीक है, तो यहाँ देखिए अठारह है, यहाँ है पंद्रह, तो आठ में से पाँच गए तीन, और एक में से एक गया शून्य। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर चार में से दो गए दो, और शून्य में से शून्य गया शून्य। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ पर एक है, यहाँ पाँच है, एक से पाँच तो घटता नहीं, तो क्या करेंगे, यहाँ से उधार ले जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से पाँच गए छः बचा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से एक उधार ले गए थे तो यहाँ एक बचा, एक में से तो नौ घटता नहीं, यहाँ से एक उधार ले गए तो कितना बचा यहाँ पर हो गया ग्यारह, ग्यारह में से नौ गए दो। अब देखिए यहाँ से एक उधार ले गए थे तो यहाँ हुआ था दस, यहाँ से एक उधार ले गए तो यहाँ बचा नौ, नौ में से नौ गया शून्य, और यहाँ पर एक उधार ले गए थे यहाँ से तो एक में से एक गया शून्य। ठीक है, तो देखिए पंद्रह दो उन्नीस सौ पंचानवे जिसकी जन्म तारीख है उसकी अट्ठारह चार दो हज़ार इक्कीस तक आयु कितनी होगी, तीन दिन दो माह छब्बीस वर्ष, ठीक है। ये पहली कंडीशन हुई। अब देखिए दूसरी कंडीशन देखते हैं। दूसरी कंडीशन में यदि जन्म तारीख क्या है, जीरो सात ग्यारह उन्नीस सौ चौरासी। यहाँ देखिए यहाँ पर जीरो चार है और यहाँ पर देखिए ग्यारहवा महीना है और यहाँ चौथा महीना है, तो यहाँ पर महीना छोटा है, यहाँ बड़ा है। तो ये कंडीशन में देखते हैं, यहाँ पर लिखते हैं दिन माह वर्ष, ठीक है। अब देखिए आज की वर्तमान तिथि लिखते हैं, क्या है, अट्ठारह जीरो चार दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। अब देखिए क्या लिखना है, जन्म तारीख, ठीक है। तो क्या है जन्म तारीख, जीरो सात ग्यारह उन्नीस सौ चौरासी। अब इसको घटा देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर घटाते हैं, आठ में से सात गए, कितना बचा एक, और एक में से शून्य गया, एक बचा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर चार से ग्यारह तो घटता नहीं, ठीक है। तो यहाँ क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर से एक उधार लाते हैं, तो यहाँ से एक वर्ष उधार आएगा, ठीक है, ना कि एक, तो यहाँ से एक वर्ष उधार आए, आएगा। तो यहाँ माह है, ठीक है, एक वर्ष में कितने माह होते हैं, बारह। तो क्या करेंगे यहाँ पर जीरो चार धन बारह, इसको जोड़ देंगे, ठीक है। चार में बारह जोड़ेगा कितना हो जाएगा, सोलह, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या मानना है, यहाँ पर जीरो चार को सोलह माह मानना है, ठीक है। सोलह में से ग्यारह जाएगा, कितना बचेगा, जीरो पाँच, ठीक है, बचेगा। यहाँ पर सोलह लिख देते हैं, ठीक है। तो छः में से एक गया, पाँच बचा, ठीक है, और यहाँ पर एक में से एक गया, शून्य बचा, ठीक है। अब देखिए यहाँ तो दो हज़ार इक्कीस था, लेकिन एक यहाँ से उधार ले गए हैं यहाँ पर, तो यहाँ कितना बचा, दो हज़ार बीस, ठीक है। तो यहाँ कितना बचा, एक की जगह यहाँ बचा शून्य, ठीक है। अब देखिए शून्य में से चार तो घटता नहीं, तो यहाँ से एक उधार ले जाएंगे, कितना हो जाएगा, दस, दस में से चार गए, कितना बचा, छः बचा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से तो एक उधार ले गए, तो यहाँ बचा एक, एक में से आठ तो घटता नहीं, तो यहाँ से एक उधार ले जाएंगे, यहाँ कितना हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह में से आठ गए, तीन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर से एक उधार ले गए थे, यहाँ हुआ था दस, दस में से फिर एक उधार ले गए, तो यहाँ बचा नौ, ठीक है, नौ में से नौ गया शून्य, और यहाँ देखिए यहाँ से एक उधार ले गए हैं इधर, तो यहाँ बचा एक, एक में से एक गया शून्य, ठीक है। तो यहाँ पर आयु क्या हो जाएगी, ग्यारह दिन पाँच माह और छत्तीस वर्ष, ठीक है। जिसकी जन्म तारीख सात ग्यारह उन्नीस सौ चौरासी है, उसकी अट्ठारह चार दो हज़ार इक्कीस को कितनी आयु होगी, ग्यारह दिन पाँच माह छत्तीस वर्ष, ठीक है। अब तीसरी कंडीशन देखते हैं।
यहाँ पर क्या हो कि माह भी बड़ा हो और दिन भी बड़े हों, उस कंडीशन में देखते हैं। ठीक है, यदि जन्म तारीख क्या हो, इक्कीस दस उन्नीस सौ तिरानवे हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दिन भी बड़ा हो गया और माह भी। ठीक है, इस कंडीशन में देखते हैं, यहाँ पर लिखते हैं दिन, माह और वर्ष। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, जो आज की वर्तमान तारीख है वो लिखना है। क्या है वर्तमान तारीख? अट्ठारह जीरो चार दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जन्म तारीख लिखते हैं उसके नीचे इक्कीस दस उन्नीस सौ तिरानवे। ठीक है, अब इसको घटा देते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर, यहाँ है अठारह और यहाँ पर है इक्कीस। अठारह में से इक्कीस तो घटेगा नहीं, यहाँ से एक उधार लाते हैं। ठीक है, यहाँ से एक उधार लाते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा क्या होगा, देखिए नॉर्मली महीना कितने दिन का होता है, तीस दिन का होता है, तो अठारह में तीस जोड़ेंगे, यहाँ पर जोड़ते हैं अट्ठारह में तीस जोड़ेंगे, क्योंकि यहाँ से एक उधार लाएंगे तो पूरा एक महीना आएगा। अट्ठारह में तीस जोड़ेंगे तो ये हो गया आठ, और आठ और शून्य आठ, और एक और तीन कितना हो गया, चार हो गया। ठीक है, तो इसको अठारह को क्या मानना पड़ेगा, अड़तालीस। ठीक है, अब घटाते हैं, आठ में से एक गया सात। ठीक है, और देखिए चार में से दो गए। ठीक है, चार में से दो गए तो कितना बचेगा यहाँ पर, दो बचेगा। ठीक है, तो दिन कितने आ गए, सत्ताईस ऋण। अब देखिए यहाँ से तो एक उधार ले गए हैं, एक माह पूरा, तो यहाँ कितना बचा, जीरो तीन, मतलब तीन माह बचे, तीन में से दस माह तो घटेंगे नहीं, तो यहाँ से एक फिर से उधार लेंगे, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ थे तीन माह और उसमें कितने माह, बारह माह आएंगे, क्योंकि यहाँ से वर्ष आएगा पूरा, तो एक वर्ष में कितने माह होते हैं, बारह माह। ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ देंगे, तो तीन और दो पाँच, ठीक है, एक और शून्य एक। ठीक है, तो यहाँ पर कितने माह हो जाएंगे, पंद्रह माह माना जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ से एक उधार लाए हैं। ठीक है, अब देखिए पंद्रह में से दस घटाते हैं, पाँच में से शून्य गया पाँच, और एक में से एक गया शून्य। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर से तो एक वर्ष उधार ले गए हैं यहाँ, तो यहाँ कितना बचा, दो हज़ार बीस बचा हुआ है। ठीक है, इस एक की जगह शून्य है, यहाँ पर लिख देते हैं दो हज़ार बीस बचा है, क्योंकि यहाँ से उधार ले गए हैं।
अब देखिए इसमें से घटाते हैं, शून्य में से तीन तो घटता नहीं, तो यहाँ एक उधार ले गए तो यहाँ कितना हो गया दस, दस में से तीन गया कितना बचा सात बचा, ठीक है। यहाँ देखिए यहाँ पर दो है और यहाँ पर नौ है, ठीक है। यहाँ से एक उधार ले गए थे इधर तो यहाँ बचा एक, एक में से नौ तो घटता नहीं, तो यहाँ से एक उधार ले गए तो यहाँ हो गया ग्यारह, ग्यारह में से नौ गए दो, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक उधार ले गए थे, यहाँ आया हुआ था दस, ठीक है। फिर यहाँ से एक उधार ले गए तो यहाँ बचा नौ, और ये नौ में से नौ गया, कितना बचा शून्य। और यहाँ से एक उधार ले गए थे तो यहाँ बचा एक, एक में से एक गया शून्य, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सत्ताईस दिन पाँच माह सत्ताईस वर्ष, ठीक है। इक्कीस दस उन्नीस सौ तिरानवे को जो पैदा हुआ है उसकी आयु अट्ठारह चार दो हज़ार इक्कीस को कितनी हो जाएगी सत्ताईस दिन पाँच माह सत्ताईस वर्ष, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज हमने सीखा कि आयु कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।